तो चलिए देख लेते हैं कि पर्फेक्ट उपमा कैसे बनाना है। कढ़ाई को गरम कर लेंगे और फ्लेम को फिर हमें लो पर कर लेना है। उसके बाद मैंने एक कटोरी सूजी इसमें डाल दी है और चलाते हुए इसे हमें चार से पाँच मिनट तक भून लेना है। ये देखिए, अच्छे से हमें चला लेना है ताकि ये नीचे से जले नहीं, छोड़ना नहीं है। और चार से पाँच मिनट हो गया है, अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। और एक चम्मच मैंने इसमें घी डाल दिया है, अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम मूंगफली का दाना डाल देंगे। और इस समय भी मैंने फ्लेम को लो पर रखा हुआ है। ये देखिए, मूंगफली में जब क्रैक्स आना चालू हो जाएँ तो समझ जाइएगा कि हमारी मूंगफली रेडी हो गई है। तो मैंने इसे भी निकाल लिया है एक प्लेट में। अब मैंने डाल दिया है आधा चम्मच सरसों। जब ये अच्छे से चटक जाएगा उसके बाद ही हम इसमें दूसरा चीज़ डालेंगे। चना दाल डाल दिया है आधा चम्मच आधा चम्मच उड़द दाल डाल दिया है मैंने। इसे कुछ सेकंड के लिए हमें पका लेना है। ये देखिए हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा, आपको दिख जाएगा कि पक चुका है। इसके बाद हम इसमें करी पत्ता डाल देंगे, दो हरी मिर्च डाल दिया है। आप चाहें तो हरी मिर्च को बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। मैंने इसे सिर्फ लंबे में बीच में से कट करके डाल दिया है। आधा चॉप किया हुआ प्याज डाल देंगे और कुछ सेकंड के लिए इसे भी पका लेंगे। इसके बाद मैंने इसमें गाजर और मटर डाल दिया है। इसे भी हमें पका लेना है एक मिनट के लिए। थोड़ी देर इन सब्जियों को पका लेंगे और जब पक जाएगा तो इसमें हम नमक डाल देंगे। एक छोटा चम्मच नमक डाल दिया है, आधा छोटा चम्मच चीनी डाल दिया है। आप इस तरीके से एक बार बनाइएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे और इसमें तीन कटोरी पानी डाल देंगे। मैंने एक कटोरी सूजी लिया था और तीन कटोरी पानी। इस तरीके से बिल्कुल नाप कर आप बनाइएगा तो आपकी भी सूजी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी और जल्दी भी बन जाती है और बहुत अच्छी लगती है। तो जब इसमें उबाल आ जाएगा उसके बाद हम इसमें सूजी डालेंगे। देखिए इसमें उबाल आ चुका है और जब उबाल आ जाएगा तो फ्लेम को हमें फिर से लो पर कर लेना है और सूजी को हमें थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालना है। एक साथ डालने से इसमें लम्स पड़ जाता है, गुठलियाँ बन जाती हैं। थोड़ा-थोड़ा करके डालिए और नीचे से एक साइड से हम चलाते रहेंगे ताकि इसमें लम्स ना आए। ये देखिए, और बस ये अब बनकर तैयार हो गया है। धीरे-धीरे ये पानी इसमें सोख लेगा। और अब हम इसमें गैस की फ्लेम को बंद कर सॉरी गैस को बंद कर देंगे और ढककर एक मिनट के लिए सिर्फ इसे छोड़ देना है ताकि इसमें अच्छे से और पक जाए। सूजी अच्छे से फूल गई है। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच नींबू का रस और जो भुना हुआ मूंगफली था उसे भी हमें इसमें डाल देना है और थोड़ा सा धनिया पत्ता मैंने इसमें काट कर डाल दिया है। उसके बाद हमें इसे फिर से ढककर एक से दो मिनट के लिए रख देना है ताकि जो नींबू का रस का फ्लेवर है, धनिया पत्ता का खुशबू है, इसमें सब एब्जॉर्ब हो जाएगा और बहुत ज़्यादा इसमें से बढ़िया खुशबू भी आएगी और टेस्टी भी हो जाएगी। तो बस एक से दो मिनट हो गया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं सर्व करने के लिए।
तो मैंने इसे एक प्लेट में निकाल दिया है। आप देख सकते हैं कि बिल्कुल फूली हुई अच्छी सूजी बनी है और बहुत टेस्टी है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो यदि पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।